आज मैं आपकी जान पहचान कराना चाहती हूँ एंगल्स के बेसिक टाइप से रिलेटेड टर्म्स से। तो जिन टर्म्स की हम यहाँ पे बात करेंगे वो है Acute एंगल्स, इसके बाद हम बात करेंगे Right Angles के बारे में और फिर हम देखेंगे Obtuse एंगल्स के बारे में। तो ये हमारे तीन टर्म्स हैं जिनके साथ हम यहाँ पे आज जान पहचान करेंगे। तो Acute एंगल से शुरू करने के बजाय चलिए पहले बात कर लेते हैं Right Angles के बारे में। अगर हम Right Angles को समझ लेंगे तो Acute और Obtuse को समझना हमारे लिए थोड़ा आसान हो जाएगा। तो चलिए बात करते हैं Right Angles की। हमें मालूम है कि हमें कोई एंगल तब मिलता है जब किन्हीं भी दो रेस का जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है वो सेम होता है। तो अगर मेरे पास एक रे है कुछ इस तरीके से, मान लेते हैं कि ये मेरे उस रे का स्टार्टिंग पॉइंट है और हमारी रे इस डायरेक्शन में आगे बढ़ती चली जा रही है और मेरी ये रे ये पूरी तरह से हॉरिजॉन्टल है, ये लेफ्ट से राइट के डायरेक्शन में बढ़ती जाती है। और अगर हमारे पास एक और रे हो जो कि इसी स्टार्टिंग पॉइंट से शुरू होती है लेकिन ये पूरी तरीके से वर्टिकल है हमारे इस रे के, यानी कि हमारी ये वाली रे ये नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ रही है और हमारी ये वाली रे ये लेफ्ट से राइट के डायरेक्शन में बढ़ रही है। तो हम कह सकते हैं कि हमारी ये वाली रे ये कंप्लीटली अपराइट है हमारे इस रे के रिलेटिव। तो यहाँ पर ये जो एंगल बनता है इन दोनों रेज के बीच में, इसे हम एक Right Angle बोलते हैं। हमारा ये वाला एंगल एक Right Angle होता है। और कन्वेंशन के हिसाब से जब भी हमारे पास कोई Right Angle होता है तो हम ये नॉर्मल एंगल वाला साइन नहीं लगाते हैं, हम यहाँ पर कुछ इस तरीके से बना देते हैं। तो ये जो आधा सा बॉक्स है इन दोनों रेज के बीच में, ये हमें बता रहा है कि ये दोनों रेज मिलकर यहाँ पर एक Right Angle बना रही हैं। ये इंडिकेट करता है एक Right Angle को। और इसी तरीके से अगर मेरे पास कोई एक लाइन सेगमेंट है, मान लेते हैं कि ये हमारा एक लाइन सेगमेंट है और इसी लाइन सेगमेंट पे हमारे पास एक दूसरा लाइन सेगमेंट है जो कि इसको कुछ इस तरीके से इंटरसेक्ट करता है। तो अगर हमारा ये वाला लाइन सेगमेंट ठीक अपराइट है हमारे इस वाले लाइन सेगमेंट के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ पर ये जो एंगल बनेगा इन दोनों लाइन सेगमेंट्स के बीच में, ये एक Right Angle होगा। और मजे की बात ये है कि यहाँ पर दरअसल ये सभी एंगल्स, ये सब Right Angles होने चाहिए। तो अगर कोई दो रेज या फिर दो लाइन सेगमेंट्स इस तरीके से इंटरसेक्ट करती हैं, इस तरीके से मिलती हैं कि वो एक दूसरे के रिलेटिव एकदम अपराइट हों, तो हमें एक Right Angle मिलता है। तो अगर आप अपने घर की दीवारों को देखें तो दो दीवारें जो कुछ इस तरीके से मिलती हैं वो मिलकर एक Right Angle ही बनाती हैं। दोनों दीवारें एक दूसरे के रिलेटिव एकदम अपराइट होती हैं।
चलिए बात करते हैं Acute एंगल्स के बारे में। तो Acute एंगल्स के बारे में हम ऐसे सोच सकते हैं कि ये कम खुले हुए होते हैं Right Angles के कंपैरिजन में। यानी कि अगर मेरे पास कुछ एक रे है इस तरीके से, ये मेरी एक रे है और ठीक इसी स्टार्टिंग पॉइंट से मेरे पास एक दूसरी रे है यहाँ पर इस तरीके से, तो हम देख सकते हैं कि इन दोनों रेस के बीच में ये जो हमारी ओपनिंग है, ये जो हमारा एंगल है, ये कम खुला हुआ है इस Right Angle के कंपैरिजन में। यानी कि अगर मैं अपनी इस रे को घुमाऊं कुछ इस तरीके से कि हम इस वाली रे पे पहुंच जाएं, तो हमें कम घूमना पड़ रहा है। लेकिन अगर हम अपने इस लाइन सेगमेंट को घुमाते हैं इस वाली लाइन सेगमेंट तक पहुंचने के लिए, तो हमें थोड़ा ज़्यादा घूमना पड़ रहा है। हम यहाँ पे कह सकते हैं कि Acute एंगल्स ये कम खुले हुए होते हैं Right Angles के कंपैरिजन में, और इसीलिए Acute एंगल्स छोटे होते हैं Right Angle से। और आगे जाके जब आप एंगल्स को मेजर करने के तरीकों के बारे में सीखेंगे तो आप रेडियंस या डिग्रीज में इन्हें मेजर करेंगे। और ये जो Right Angles होते हैं ये हमेशा ही इनका मेजर ये 90 डिग्रीज के बराबर होता है। तो Right Angles हमेशा 90 डिग्रीज के बराबर होते हैं। और जो Acute एंगल्स होते हैं, क्योंकि ये Right Angle से छोटे होते हैं, इसलिए इनका मेजर हमेशा ही 90 डिग्री से कम होता है। तो अगर मेरे पास मान लेते हैं कोई लाइन सेगमेंट है इस तरीके से, और इस लाइन सेगमेंट को इंटरसेक्ट करती हुई एक और लाइन सेगमेंट है कुछ इस तरीके से, और जब ये दोनों लाइन सेगमेंट्स इंटरसेक्ट करते हैं इस पॉइंट पे, तो हमारे कुछ एंगल्स बन रहे हैं यहाँ पे, और यहाँ पर ये वाला जो हमारा एंगल है ये कम खुला हुआ है, और इसी तरीके से ये वाला एंगल भी कम खुला हुआ है। तो यहाँ पर ये दोनों एंगल्स हमारे Acute एंगल्स हैं। तो अब तक तो आप अंदाज़ा लगा चुके होंगे कि Obtuse एंगल्स क्या होते हैं। जब हमारे दोनों रेस के बीच की ये जो ओपनिंग है ये Right Angle से भी ज़्यादा होती है, तो हमें एक Obtuse एंगल मिलता है। यानी कि अगर मेरे पास एक रे है कुछ इस तरीके से, और इस रे के स्टार्टिंग पॉइंट से हमारे पास एक और रे है जो कुछ इस तरीके से है, तो हम देख सकते हैं कि इन दोनों रेस के बीच में ये जो ओपनिंग है ये काफ़ी ज़्यादा खुली हुई है हमारे Right Angle के कंपैरिजन में। अगर हम इस रे के रिलेटिव एक Right Angle बना रहे होते यहाँ पे, तो हमारी जो दूसरी रे होती वो ठीक अप राइट होती हमारे इस रे के, और इस रे और इस रे के बीच का जो एंगल होता ये 90 डिग्री के बराबर होता। लेकिन हम देख सकते हैं कि हमारी ये दोनों रेज इनके बीच का जो एंगल है ये हमारे Right Angle से भी ज़्यादा है। तो हमारा ये एंगल जो बन रहा है यहाँ पे, जो कि Right Angle से भी ज़्यादा बड़ा है, या फिर हम कह सकते हैं कि ये एंगल जो कि 90 डिग्री से भी ज़्यादा बड़ा है, ये एक Obtuse एंगल है। और इसी तरीके से अगर मेरे पास दो लाइन सेगमेंट्स होती कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पर हमारे Obtuse एंगल्स कौन से होने चाहिए? जब ये दोनों लाइन सेगमेंट्स मिल रही हैं हमारे इस पॉइंट पे, तो कुल मिलाकर हमारे पास फोर एंगल्स हैं और ये वाला जो एंगल है ये काफ़ी ज़्यादा खुला हुआ है और ये वाला एंगल भी काफ़ी ज़्यादा खुला हुआ है। तो हमारे ये दोनों एंगल्स ये हमारे Obtuse एंगल्स हैं। और एक इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये दोनों एंगल्स तो Obtuse हैं, लेकिन हमारा ये वाला एंगल और ये वाला एंगल ये कम खुला हुआ है और ये मुझे Acute एंगल जैसा दिखाई दे रहा है। तो हमारे ये एंगल्स ये Acute होने चाहिए। और इसी तरीके से हमारे इस वाले फिगर में भी हमारी ये वाली जो ओपनिंग है और हमारी ये वाली जो ओपनिंग है ये काफ़ी ज़्यादा है। तो ये दोनों एंगल्स हमारे यहाँ पर ये दोनों एंगल्स भी Obtuse हैं और हमारे ये दोनों एंगल्स ये हमारे Acute एंगल्स हैं। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप समझ पाए होंगे कि जब भी, भी हमारे पास दो रेज या फिर दो लाइन सेगमेंट्स कुछ इस तरीके से होती हैं कि वो एक दूसरे के रिस्पेक्ट में एकदम अपराइट हों, तो हमें एक Right Angle मिलता है। और Acute एंगल तब मिलता है अगर दो रेज के बीच की ये जो ओपनिंग है ये कम खुली हुई है, और Obtuse एंगल के केस में ये ओपनिंग ये काफ़ी बड़ी होती है। और इन एंगल्स को विजुअलाइज करके भी हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कौन सा एंगल Acute होना चाहिए, कौन सा एंगल राइट होना चाहिए और कौन सा एंगल Obtuse होना चाहिए।